आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल studyapneliye। तो हम लोग दिल्ली सल्तनत पढ़ रहे थे और हमने काफ़ी अच्छी तरह से दिल्ली सल्तनत कंप्लीट किया था, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग ने MUGHAL EMPIRE स्टार्ट किया। हमने MUGHAL EMPIRE में भी बाबर के बारे में पढ़ा और हुमायूं के बारे में पढ़ा। तो इसी चर्चा को हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं, जिसमें आज हम लोग akbar के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, और akbar के बेटे jahangir के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। और अगर आप लोग वीडियो नहीं देखें तो चैनल पे जाइएगा, चैनल पे प्लेलिस्ट पे आपको सारा वीडियो मिल जाएगा। मैं च-, वो प्लेलिस्ट का भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा, आप देख लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो akbar, ठीक है, akbar के बारे में देखेंगे पहले। तो पहला एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि akbar का शासनकाल कब से कब तक चला। तो इसका जो शासनकाल है 1556 से 1605 ईडी तक चला। और akbar का फुल नाम, ठीक है, यानी पूरा नाम की बात करें तो जलालुद्दीन मोहम्मद akbar, ठीक है। ये आपके एक टीवी में सीरियल आती थी जलालुद्दीन मोहम्मद akbar का, एक जोधा akbar का नाम से चैनल था, मतलब सीरियल था, उसमें आप लोग ने काफ़ी देखा होगा। तो akbar का फुल नेम याद रखेंगे, Jalaluddin Mohammad Akbar. Akbar was born in the place of Rana Virsal of Amarkot in 1542, ठीक है। इनका जन्म कहाँ हुआ? राणा विरसल, ठीक है, अमरकोट में 1542 में। और किनके द्वारा? हमीदा बानू बेगम के द्वारा हुआ था। और इन्हा, इनका राज अभिषेक यानी कोरोनेशन के बात करें तो इसका मतलब हम लोग बोलते हैं राज अभिषेक, ठीक है। कब ये गद्दी पर बैठे, तो ये 1556 पे बैठे, ठीक है, कलनौर पंजाब 1556, ठीक है, याद रखेंगे। अब आते हैं बैरम शाह। बैरम शाह इनके पैट्रॉन थे akbar के। एंड सेकेंड बैटल की बात करें तो battle of Panipat second battle हुआ, तो ये कब हुआ? 1556 में हुआ, ठीक है। और ये किसके बीच हुआ था? akbar और हेमू के बीच में हुआ था, ठीक है। तो ये था akbar के बारे में। और देखेंगे हम लोग बैटल ऑफ हल्दी घाटी, यानी हल्दी घाटी का भी युद्ध हुआ, ठीक है, ये भी akbar के बीच हुआ था, जिसमें मेवाड़ के रूलर महाराणा प्रताप थे और akbar थे, ठीक है। इसमें भी akbar ने ही जीता, 1576 में ये युद्ध हुआ था, ठीक है। इसमें इस युद्ध में हुआ क्या था, akbar का जो जनरल था, ठीक है, akbar का जनरल कौन था? मान सिंह था, वही उस मुगल आर्मी को लीड कर रहा था, ठीक है, और akbar इसमें जीता, ठीक है, याद रखेंगे akbar का दो युद्ध, बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है, और ये बैटल ऑफ हल्दी घाटी। अब अगला पॉइंट जो है यहाँ पे 1582 यानी 1582 एडी में akbar स्टार्टेड दीन इलाही रिलीजन, ठीक है। इसने एक धर्म की शुरुआत किया, ठीक है, एक धर्म का जो शुरुआत करने वाले ये थे, उस धर्म का क्या नाम था? दीन इलाही। और इसको अडॉप्ट करने वाले, इसको एक्सेप्ट करने वाले पहले पर्सन कौन बने? तो बीरबल, ठीक है, बीरबल इस धर्म को अपनाए सबसे पहले। और अगर हम लोग ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करें, मुगल का ऑफिशियल लैंग्वेज क्या हुआ करता था, तो वो पर्शियन हुआ करता था। और एक चीज़ और रहेगा कि akbar का पीरियड, ठीक है, akbar का जो पीरियड था जब akbar हुआ करते थे तो उस समय उस एरिया को क्या मतलब उस शासन को क्या बोलते थे, तो उस पीरियड को हम लोग golden age of Hindi literature, ठीक है, हिंदी साहित्य का एक गोल्डन एज बोलते थे, ठीक है। तो एग्जाम में ये आ सकता है कि, अ, विच पीरियड, मतलब which Mughal imperial period is known as the golden age of Hindi literature, तो वहां पे हम लोग akbar पीरियड को टिक मारेंगे, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं, akbar के नौ रतन, ठीक है, ठीक है, नौ रतन ऑफ akbar कोर्ट। akbar के दरबार में नौ रतन हुआ करते थे। पहला बीरबल, ठीक है, बीरबल का रियल नाम क्या था? महेश दास था। He was closest to akbar, ये akbar के काफ़ी करीब थे, ठीक है, और इसको एक टाइटल दिया गया था कवि प्रिय का, ठीक है। akbar का दूसरा अगर हम लोग बात करें नवरत्न में से, दूसरा वो कौन थे? तानसेन, ठीक है, ये फेमस म्यूजिशियन थे, इसको टाइटल दिया गया था कंथाभरण वाणी विलास, ठीक है, ये इनका टाइटल दिया गया था इनको। हम लोग थर्ड बात करें तो अबुल फजल, ठीक है, अबुल फजल, इसने अकबरनामा को कंपोज किया है, ठीक है, did the Persian translation of Panchatantra under the name Anwar e Saadat, ठीक है। तो ये भी एग्जाम में आ सकता है कि जो पंचतंत्र है, ठीक है, उसका किस नाम से पर्शियन ट्रांसलेट हुआ था, तो अनवर ए सादत। फिर चौथा बात करें तो मिलिट्री, ठीक है, ये क्या होता था, ये ब्रदर थे, he was the brother of Abul Fazl, ये अबुल फजल के भाई हुआ करते थे, and held the post of राजकवि, और इसको राजकवि का पोस्ट दिया गया था, पद दिया गया था। अब आते हैं पांचवा नंबर पे राजा मानसिंह, ये भी नौ रत्नों में से एक थे राजा मानसिंह, ये akbar के जनरल हुआ करते थे। पांच रत्न हमने देखा, अब बाकी आगे देखते हैं। ये छठा जो है इसका नाम है राजा टोडरमल, ठीक है, राजा Todarmal. He was the Diwan Diwan of akbar, ये akbar के दीवान हुआ करते थे। He, he implemented the, the Dhasal settlement system in 1580, ठीक है, तो दहसल सेटलमेंट सिस्टम को 1580 में इम्प्लीमेंट यानी शुरुआत करने वाले कौन थे, तो राजा टोडरमल थे, ठीक है। सातवां बात करें मुल्ला दो प्याजा, ठीक है, ये हेड चीफ थे, ठीक है। आठवां बात करें तो फ़कीर अजुद्दीन, मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजन, ठीक है, इसको रिलीजन का मिनिस्ट्री पे रखा गया था, मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजन में ये थे फ़कीर अजुद्दीन और सूफी फ़कीर, ठीक है। अगला बात करें अब्दुल रहीम खान ए खाना, ठीक है, ये पोइट हुआ करते थे, कवि हुआ करते थे। या कुछ पेंटर की बात करें तो famous painter of akbar court, akbar के दरबार में कुछ जो फेमस पेंटर हुआ करते उसका क्या नाम था, तो अब्दुल शमाद, ठीक है, जबकि ये नौ रतन में से एक नहीं थे, याद रखेंगे। अदर फेमस पेंटर की बात करें तो दसावंत एंड बशावंत, ठीक है, ये दो और अदर फेमस पेंटर हुआ करते थे akbar के दरबार में। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
Akbar give the title of Amir ul Umara to Lord Das, ठीक है, लॉर्ड दास को एक उपाधि दी गई अकबर के द्वारा। क्या उस उपाधि का नाम था? आमिर उल उमरा था। ड्यूरिंग दिस टाइम, इसके समय में जो महाभारत है, ठीक है, आप लोगों का काफ़ी हिंदी, हिंदू रिलीजन का एक बुक है महाभारत, ठीक है, तो इसको ट्रांसलेट करना पर्शियन में, ठीक है, इसको पर्शियन में ट्रांसलेट कर दिया गया था किसके द्वारा? अब्दुल कादिर के द्वारा, ठीक है, अब्दुल कादिर बदौनी इसके पूरा नाम है, under the name of Rajnama, Rajnama के नाम से मीन्स महाभारत को ये लोग पर्शियन में ट्रांसलेट कर दिए और बुक का नाम चेंज करके राजनामा रखे थे। मेन फीचर की बात करें, main the main feature of Akbar's reign, ठीक है, उसके रीजन का मेन फीचर की बात करें तो वो क्या था? मानसबदारी सिस्टम, मनसबदारी सिस्टम फेमस हुआ करता था। Akbar gave the title of Jadi Kalam to Mohammad Hussain Kashmiri, ठीक है, मोहम्मद हुस, हुस, मोहम्मद हुसैन काश्मीरी को जादी कलाम का टाइटल दिया गया एंड सेरी कलाम और सेरी कलाम का टाइटल अब्दुल समद को दिया गया था। ये अकबर का बारे में कुछ पॉइंट था, हमने देखा 1556 से पंद्रह मतलब 1605 तक जो जो हुआ देख लिए हम लोग। अकबर का और भी कुछ है विक्ट्री, ठीक है, जैसे Akbar after the Gujarat victory, यानी गुजरात पे जब इनका युद्ध हुआ, गुजरात में युद्ध कर रहे थे, वो जीतने के बाद अकबर बिल्ड द बुलंद दरवाज़ा, यानी इसने बुलंद दरवाज़ा बनाया। तो एग्जाम में आ सकता है कि बुलंद दरवाज़ा बनाने वाले कौन थे? अकबर थे। The practice of Char Bagh started during this period, और चार बाग का जो प्रैक्टिस है, चार बाग जो स्टार्ट हुआ मीन्स उस पर प्रचलन होने लगा, तो वो भी अकबर के टाइम में ही हुआ। फेमस सूफी संत की बात करें तो शेख सलीम चिश्ती, ठीक है, वो भी अकबर के समय में ही थे, वही बोला गया कंटेम्प्रेरी। डेथ ऑफ अकबर, यानी अकबर का डेथ कब हुआ? 1605। और इसका टॉम यानी कब्र की बात करें तो सिकंदर, ठीक है, सिकंदर नियर आगरा, ठीक है, ये अकबर के बारे में था। अब आगे देखते हैं आईने अकबरी, ठीक है, आईने आईने अकबरी इसको कंपोज करने वाले अबुल फजल थे, ठीक है। इसने आईने अकबरी को तीन पार्ट में डिवाइड किया था। आईने अकबरी को पहला जो पार्ट है वो डिस्क्राइब करता है बर्थ ऑफ अकबर, यानी अकबर का जन्म के बारे में बता रहा है। और दूसरा पार्ट की बात करें तो इसमें ये हाईलाइट है various event in the life of Akbar, Akbar के का जीवन में क्या क्या इवेंट हुआ, ठीक है, यानी क्या क्या काम हुआ, जो भी हुआ उसका मतलब पूरा उसका इतिहास, उसका जो जो युद्ध लड़े, ठीक है, शादी हुआ, पार्टी हुआ, सब कुछ उसका सेकंड पार्ट में है। बाकी थर्ड में बात करें, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है थर्ड पार्ट, क्योंकि इसमें क्या है ना, it is the famous by the name of Ain Akbari, और यही आईने अकबरी के नाम पे फेमस है, ठीक है। और इसमें बताया गया है एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम ऑफ अकबर, अकबर का जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम होता है उसके बारे में इसमें बताया गया है।
अब हम लोग आगे देखते हैं akbar का द गज, गज डिस्क्राइब इन द आईने अकबरी, द गज, ठीक है। तो ये जो गज है ये डिस्क्राइब किया गया है आईने अकबरी में, ठीक है। इसमें गज मतलब होता है क्या है, मेजरमेंट ऑफ लेंथ, ठीक है। ये मेन यूनिट है मेजरमेंट ऑफ लेंथ, यानी लेंथ को अगर मेजर करना है तो उसको ये लोग गज बोलते थे इन द मुगल पीरियड। और ईच यार्ड यानी जितना भी यार्ड होता है ना, हर यार्ड को डिवाइड किया गया है 24 इक्वल पार्ट में, ठीक है। और हर पार्ट को हम लोग तसुज बोलते हैं। akbar का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को जो है वो इंस्पायर है, ठीक है। वो किससे इंस्पायर है, मॉडल ऑफ शेर शाह सूरी, ठीक है। जो शेर शाह सूरी मॉडल है उससे वो akbar का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम बोल सकते हैं इंस्पायर है। तो वही था कि गज आप लोग आईने अकबरी में डिस्क्राइब किया गया है, जो कि मेन यूनिट है मेजरमेंट का लेंथ के लिए। बाकी हर यार्ड में 24 इक्वल पार्ट होते हैं, ठीक है, और, और हर पार्ट को तसुज बोलते हैं। तो akbar के बारे में देख लिए हम लोग, अब हम लोग jahangir के बारे में पढ़ेंगे। akbar, akbar का जो सक्सेसर, ठीक है, यानी akbar के मरने के बाद उसका जो गद्दी संभालने वाले कौन थे, सलीम थे, ठीक है। Akbar successor was Salim who ascended the throne in 1605 under, under the name of Jahangir. Jahangir के नाम पे सलीम ही राजगद्दी पे बैठे और गद्दी संभाले, ठीक है। Jahangir was married to Noor Jahan. Jahangir ने नूर जहां से शादी की, ठीक है। और जो नूर जहां क्या हुआ करती थी, वो मिर्जा गियास बेग जो ईरान है, ठीक है, एक क्वीन है, उसकी बेटी हुआ करती थी नूर जहां। नूर जहां का अगर रियल नाम की बात करें तो मेहरुनिसा था। And Jahangir had hanged Arjun Dev, ठीक है, उसने अर्जुन देव को हैंग किया, जो कि फिफ्थ गुरु थे सिख के, for supporting Khusro in the rebellion. जो भी <clears throat> रिबिलियन हुआ था उसमें खुसरो को सपोर्ट करने के लिए। अब इसमें आते हैं चेन ऑफ जस्टिस, एक काफ़ी फेमस हुआ jahangir के समय में। The chain of justice was famous at the time of Jahangir और it was installed in the Shah Burj of Agra fort. और इसको शाह बर्ज, आगरा फोर्ट के जो शाह बर्ज है, ठीक है, वहाँ पे ये लगाया गया था। And the stone pillar located on the Yamuna bank, और स्टोन पिलर यमुना बैंक में। अगला बात करें तो jahangir का पीरियड को हम लोग गोल्डन पीरियड ऑफ पेंटिंग बात करते हैं। जैसे मैंने akbar के बारे में बताया था उसके पीरियड को क्या बोलते थे, वैसे ही jahangir के पीरियड को हम लोग गोल्डन पीरियड ऑफ पेंटिंग बोलते हैं। jahangir का कोर्ट, ठीक है, jahangir का कोर्ट में बात करें तो उस्ताद मंसूर हुआ करते थे, अबुल हसन हुआ करते थे, आगा राजा और फर्रुख बेग और दौलत, ठीक है, ये सब हुआ करते थे jahangir के कोर्ट में, उनके दरबार में। फेमस बुक बात करें तो इसके पीरियड में तो हम, हम जनमा, ठीक है, इज ऑन, ऑन आर्ट, ये आर्ट पे हुआ करता था, एक फेमस बुक था। And it was during Jahangir time, ये jahangir का ही समय था जिसमें इंग्लिश की prince, English prince sir Thomas Roe, वो jahangir के दरबार में आए थे 1615 ईडी में। और भी अदर कुछ यूरोपियन ट्रेवल्स आए थे जिसका नाम था कैप्टन हॉकिंस, विलियम फिंच, ये भी jahangir के दरबार में आए थे।
अगला देखते हैं, jahangir का डेथ जो है 1627 में हो गया और he was buried on the bank of the Ravi river in Shahdara Lahore. ठीक है, ये कहाँ पे मर गए थे? रवि रवि नदी जो है, ठीक है, शाहदारा लाहौर में, उन्हीं वही नदी के किनारे। jahangir का ऑटोबायोग्राफी की बात करें तो इसको हम लोग तुजुक ए जहांगीरी बोलते हैं, जिसको कंप्लीट किया मोअद्दबिन खान ने। और jahangir का कब्र की बात करें, इसको बनाने वाले नूर जहाँ थी, ठीक है, उनकी पत्नी। और टॉम्ब ऑफ इतमद उद दौला, उसको भी बिल्ड करने वाली, उनको बनाने वाली नूर जहाँ थी 1626 में। तो इसी के साथ ये jahangir टॉपिक भी हम लोग का कंप्लीट हो गया, ठीक है। और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Thank you.